प्रिय छात्रों नमस्कार, निवास क्लासेज में आपका स्वागत है। आज प्रश्नावली 3.6 का प्रश्न संख्या 1 से शुरू करेंगे। तो प्रश्न 1 में है निम्न संख्याओं का लसा भाग विधि से ज्ञात करना है, ठीक है। तो प्रश्न 1 में है 18 और 28। तो सबसे पहले हम लिखेंगे हल, ठीक है। हल लिखने के बाद 18 और 28 को भाग विधि द्वारा से लसा ज्ञात करना है। तो सबसे पहले 2 से लगाएंगे तो ये 9 बेरी में कटेगा और ये 14 बेरी में। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि संख्या अगली संख्या जो है 2 से नहीं लगने वाली है, सिर्फ 2 से 14 कटेगा और 9 नहीं कटेगा। अगर 3 से लगाते हैं तो 9 कटेगा, 14 नहीं कटेगा। एलसीएम का रूल है कि जब भी एलसीएम बनाया जाए तो उसमें कम से कम 2 संख्या का एलसीएम होनी चाहिए, एक संख्या से बिल्कुल नहीं होती, कम से कम 2 संख्या विभाज्य होनी चाहिए, ठीक है। तो ये अलग अलग की संख्या हो गई, इसलिए हम यहाँ से लिखेंगे एलसीएम का, ठीक है। तो 2 गुना 9 गुना 14, इसको आपको गुना करना है। तो गुना करने पे कितना होता है, 9 गुना अठारह करते हैं, 9 दूना अठारह और अठारह गुने चौदह करना है, ठीक है। तो अठारह गुना चौदह को इसको गुना कर लीजिए। तो गुना करने पे यहाँ आएगा टोटल 252, ठीक है। तो ये आपका जो है राइट आंसर है। उसी तरह से प्रश्न 2 को भी हल करेंगे। तो प्रश्न 2 में है 32 और 40, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे 32 और 40 का एलसीएम, ठीक है। तो यहाँ 2 से लगाएंगे तो ये पूरा पूरी 16 बारी में कटेगा और ये 20 बेरी में। फिर 2 से लगाएंगे तो ये 8 बेरी में और ये 10 बेरी में। और भी 2 से लगाएंगे तो ये 4 और ये 5। अब आप देख सकते हैं यहाँ की 2 की संख्या आप नहीं लग सकते क्योंकि 4 और 5 भिन्न संख्या है, अलग अलग की संख्या है। तो हमको यहाँ क्या करना है कि 2 गुना 2 गुना 2, इस सभी को गुना में लिखना है, फिर गुना 4 गुना 5 बराबर। अब आपको इसको गुना करना है तो 2 गुना 2 4, 4 दूना कितना 8, 8 और गुना 4 करेंगे तो 32, अब 32 गुना 5 करेंगे तो टोटल कितना आएगा, आप गुना कर सकते हैं 160 आएगा, ठीक है। तो आप यहाँ 160 ले सकते हैं, ये आपका राइट आंसर है। तो आशा है कि आप प्रश्न को अच्छी प्रकार से समझ रहे हैं। तो इसी प्रकार से सभी प्रश्न को आगे भी बनाएंगे, ठीक। तो प्रश्न 3 में देखिए हम क्या किए हैं, सभी क्वेश्चन को बना लिए हैं, क्योंकि वीडियो लॉन्ग बन जाएगी अगर बारी बारी से बनाएंगे तो इसी तरह से हम सभी क्वेश्चन को एक बार में ही बना लिए हैं, ठीक है। उसके बाद आपको समझा देते हैं। तो प्रश्न 3 में है 24 36 का एलसीएम निकालें, इस तरीके से 2 से लगाएं, फिर यहाँ से 12 18 आया, फिर 2 से लगाएं तो 6 9 और ये 3 से लगाएं तो इस तरीके से, और सभी को गुना करने के बाद ये टोटल 72 आया। फिर उसी तरीके से प्रश्न 4 में भी किए हैं 12 36 और 48 का, ठीक है। यहाँ क्या किए हैं कि 12 36 48 का एलसीएम 2 से लगाएं तो 6 18 और 24 आया, फिर 2 से लगाएं तो 3 9 12, फिर 3 से लगाएं तो 1 और 3 दिया का 9, 3 चौका 12। अब यहाँ से संख्या अलग अलग हो गई है तो 3 से लग रहा है पर 4 नहीं लग रहा है, इसलिए संख्या तीनों अलग हो गई, क्योंकि एलसीएम बनाने के लिए कम से कम 2 संख्या की जोड़ा होनी चाहिए, ठीक है।
तो इसलिए हम सभी संख्या को आपस में क्या किए हैं, गुना के रूप में लिखकर गुना करने पे आपको कितना आ गया, एक सौ चौवालीस आंसर आ गया, ठीक है। इसी तरीके से प्रश्न पाँच को भी करेंगे। तो प्रश्न पाँच को इस तरीके से बनाए रखिए। यहाँ पच्चीस, बीस और पंद्रह, पैंतालीस था। तो सबसे पहले हमने यहाँ तीन से लगाया, क्योंकि यहाँ पे दो की संख्या से विभाज्य नहीं हो रही थी, सिर्फ दो से विभाज्य होने वाली बीस था, इसलिए हमने क्या लगे तीन से लगाए। तो पंद्रह और पैंतालीस तीन से पूरा पूरी विभाज्य हो गई दो संख्या के रूप में, ठीक है। फिर हम यहाँ पाँच से लगाएँ तो पच पच्चीस पच्चीस हो गया, ये चार बेरी बीस आ गया और एक तीन हो, ठीक है। इसी तरीके से अब यहाँ पाँच चार एक तीन ये चारों संख्या अलग अलग हो गई। यहाँ पे कोई भी संख्या जो है दो संख्या के रूप में विभाजित नहीं हो रही है, इसलिए पाँच अकेला है तो अकेला से नहीं होगा, कम से कम दो संख्या होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या किया, सभी को आपस में गुना करने के बाद आंसर के रूप में कितना आया, नौ सौ आया। तो आशा है कि आप अच्छी प्रकार से समझ रहे हैं। अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम इससे भी प्रयास करेंगे और भी बेहतर बताने का, ठीक है। तो प्रश्न छः में भी हम क्या किए, आठ और पाँच को इस तरीके से बनाएं, चूँकि आठ और पाँच जो है सिर्फ दो से लगाएंगे तो ये चार भी में, लेकिन पाँच पूरा पूरी विभाज्य नहीं होगा, इसलिए हम इस संख्या को क्या किए कि दो चार पाँच के रूप में ही लिखने दिए और दो गुना चार गुने पाँच गुना करने पे इसका राइट आंसर आता है चालीस, ठीक है। इसी तरीके से प्रश्न सात नंबर और आठ नंबर को भी हल यहाँ किए हैं, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो प्रश्न आठ में है, सात में है, सॉरी सात में है छः, पंद्रह, अठारह, तीस और छत्तीस। तो यहाँ भी हमने क्या किया, दो से लगाया तो तीन पंद्रह बेरी में ये पूरा नहीं कट रहा था तो पंद्रह लिख दिया, उसके बाद अठारह को नौ बेरी में काटे दो से, पंद्रह और ये अठारह। फिर यहाँ हमने लगाया कितना से, तीन से, चूँकि यहाँ से दो से संख्या लगने वाली संख्या सिर्फ अठारह था तो एक संख्या से नहीं होती एलसीएम, इसलिए हमने तीन से लगाया जो कि पूरा पूरी विभाज्य हो रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन से लगाएं तो एक पाँच तीन पाँच छः हो गया, ठीक है। फिर यहाँ से फिर तीन से लगाएं तो ये पूरा पूरी इस तरह से, तो पाँच के रूप में दो संख्या के रूप में आ रही है जोड़ा संख्या, इसलिए हमने पाँच लगाया तो एक भी पूरा पूरी, दो नहीं आता है तो दो सेम लिखा। अब यहाँ पे हमने क्या किया, सभी संख्या को आपस में गुना कर दिए, ठीक है। तो गुना करने के बाद इसका राइट आंसर आता है एक सौ अस्सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर, एक सौ अस्सी, तीन सौ चौरासी, एक सौ चौवालीस था। तो हमने यहाँ इस तरह से भी किए तो दो से लगाए तो इतना संख्या बारी बारी से कट गया। तो यहाँ से क्या किए, दो से लगाए तो पैंतालीस, छियानवे और छत्तीस आ गया। फिर दो से लगाए तो पैंतालीस, अड़तालीस और ये अठारह भी पूरा पूरी विभाज्य हो गया। फिर हमने यहाँ देखिए दो से लगाए चूँकि अड़तालीस और अठारह दोनों दो से पूरा पूरी विभाज्य है, तो फिर दो से लगाएं तो पैंतालीस तो पैंतालीस ही रहेगा चूँकि दो से पूरा पूरी विभाज्य नहीं होती है। फिर चौबीस और ये नौ बेरी पूरा पूरी कट गया। फिर यहाँ देखिए हम तीन से लगाएं, चूँकि दो से इसलिए नहीं लगाए चूँकि दो से सिर्फ चौबीस विभाज्य था, ना ही पैंतालीस और ना ही नौ, तो हमने तीन से लगाया। तो तीन से देखिए यहाँ पे चौबीस भी विभाज्य है, पैंतालीस भी और ये नौ, यानी तीनों के तीनों संख्या विभाज्य है। तो यहाँ तीन से लगाएं तो पंद्रह बेरी में कट गया, पंद्रह तिया पैंतालीस और आठ तिया चौबीस, तीन तिया का नौ, ठीक है। फिर यहाँ से हमने तीन से लगाया तो पाँच बेरी में कट गया, पाँच तिया का पंद्रह और ये आठ तो पूरा पूरी नहीं कटता है तो आठ सेम रहेगा और तीन एकम तीन, ठीक है। अब यहाँ देखिए पाँच आठ और एक, ये अलग अलग की संख्या है, तो सभी संख्या को आपस में क्या किया, गुना करने बाद कितना आया है, पाँच हज़ार सात सौ साठ।
तो इसका राइट आंसर कितना है, पाँच हज़ार सात सौ साठ है। तो आशा है कि आप आठ नंबर क्वेश्चन तक अच्छी प्रकार से समझ गए हैं। वीडियो समझ में आ रही हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर और दस नंबर को हल करते हैं। यहाँ प्रश्न नौ में है एक सौ बारह, एक सौ अड़सठ और दो सौ छियासठ। फिर क्वेश्चन को यहाँ लिखें, उसके बाद दो से लगाएं तो पूरा पूरी विभाज्य हो गया इतनी संख्या, ठीक है। फिर यहाँ दो से लगाएं तो अट्ठाईस दूना छप्पन, बयालीस दूना चौरासी हो गया और एक सौ तैंतीस तो पूरा पूरी विभाज्य नहीं होती है तो सेम संख्या रह गई, ठीक है। फिर यहाँ दो से लगाएं तो अट्ठारह बयालीस, ये पूरा पूरी चौदह और इक्कीस बेरी में विभाज्य हो गई, एक सौ तैंतीस तो सेम ही रहेगा। और फिर यहाँ से हम सात लगाएं, चूँकि तीन चार और पाँच छः इन सभी संख्या से पूरा पूरी विभाज्य नहीं होती, इसलिए हम डायरेक्ट सात से यहाँ लगाएं, चूँकि सात से चौदह इक्कीस और ये एक सौ तैंतीस तीनों संख्या विभाज्य है, इसलिए हमने सात से ही लगाया, ठीक है। तो सात से दो बेरी में कट गया, तीन बेरी में, ये उन्नीस बेरी में। अब आप यहाँ देख सकते हैं दो तीन उन्नीस, ये तीनों संख्या अलग अलग की संख्या में। तो एलसीएम का रूल है कि कम से कम दो संख्या विभाज्य होनी चाहिए विभाज्यता के रूल से, ठीक है। तो ये आप देखिए जो संख्या लगाएंगे वहाँ से उस संख्या से कम से कम दो संख्या पूरी पूरी विभाज्य होनी चाहिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दो तीन और उन्नीस अलग अलग संख्या है जो कि दो दो के रूप में नहीं आ रही है, तो इसलिए अब संख्या अलग शेष यहीं रह जाएगी। उसके बाद क्या करना है, इसे सभी संख्या को गुना करना है। तो गुना करने के बाद यहाँ छः हज़ार तीन सौ चौरासी आ गया, ये आपका आंसर है। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर दस को भी बनाया गया, तो कितना है दो सौ चालीस, दो हज़ार चार सौ बीस, छः सौ साठ है, ये प्रश्न दस का है। तो यहाँ भी उसी तरह से बनाया गया है, तो दो से लगाएं तो एक सौ बीस, दो सौ दस और तीन सौ तीस बेरी पूरा पूरी विभाज्य हो गया। फिर दो से लगाएं तो ये साठ बेरी में कट गया और एक सौ पाँच बेरी में और ये एक सौ टोटल पैंसठ, यहाँ पैंसठ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ तीन से लगाएं तो तीन से ये पूरा पूरी विभाज्य बीस बेरी में हो जाता है, फिर ये पैंतीस बेरी में और ये एक सौ पैंसठ जो है पचपन बेरी में। अब यहाँ हमने पाँच से लगाया, ठीक है, क्योंकि चार से तो पूरा पूरी विभाज्य होने वाली संख्या नहीं है, क्योंकि सिर्फ एक होगा पर दो तो नहीं हो रहा है, इसलिए एक संख्या वाली नहीं होती है। तो हम यहाँ पाँच से लगाएंगे तो पाँच लगाने के बाद चार बेरी में और ये सात, ये ग्यारह बेरी में। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि तीन संख्या विधि है जो अलग अलग के रूप में है, इसलिए ये संख्या भी आगे विभाज्य नहीं होगी, इसलिए हमने सभी संख्या को आपस में गुना कर दी है। तो गुना करने के बाद अट्ठारह हज़ार चार सौ अस्सी ये राइट आंसर है। तो आशा है कि आप प्रश्न एक में अच्छी प्रकार से भाग विधि से एलसीएम निकालना सीख गए हैं। तो प्रश्न दो को इसी प्रकार से हल करेंगे। तो प्रश्न दो में है, आप यहाँ देख सकते हैं, प्रश्न दो में है नीचे दिए गए प्रत्येक संख्या युग्म के लिए, ठीक है, सिद्ध करें कि उनका गुणनफल उनके मसा और लसा के गुणनफल के समान बराबर है। अब आपको इसको सिद्ध करना है, ठीक है, कि जो मान एलसीएम का है और जो मान एचसीएफ का है वो दोनों के मान के बराबर है या नहीं है, ये आपको सिद्ध करना है, ठीक है। तो इस प्रश्न को हम यहाँ आपको सिद्ध करके साबित करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ देखिए हमने क्या किए हैं, क्वेश्चन को हल कर लिया, क्योंकि वीडियो लॉन्ग बन जाएगी, ठीक है। तो एलसीएम सबसे पहले हमने निकाला तो 408 आया। फिर अब यहाँ पे एचसीएफ निकालें, क्योंकि हमें क्वेश्चन बताया गया है, ठीक है, लसा और मसा का गुणनफल के समान बराबर है, हमें चेक करना है, ठीक है, कि लसा और मसा दोनों बराबर है या नहीं है। तो हमने सबसे पहले यहाँ लसा निकाला तो 408 आया, ठीक है। फिर यहाँ पे एचसीएफ निकालने पर लिखे हैं, ठीक है, तो एचसीएफ को देखिए इस तरह से एचसीएफ भी यहाँ निकाल चुके हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं। तो एचसीएफ हम 24 और 34 का निकालें, तो यहाँ एक से लगाएं 24 बेरी में, ठीक है, यानी कि एक चौबीस यहाँ लिखा, ठीक है। फिर यहाँ से घटाने पे 10 बचा, उस तरह से फिर 24 को यहाँ लिखे, इस तरह से आया, तो कितना देखिए शेष कितना बच गया, जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे दो लास्ट की संख्या बच रही है। तो यहाँ पे मसा निकल कितना आ गया, दो आ गया, ठीक है। अब हमें यहाँ ज्ञात करना था दोनों संख्या, ठीक है, तो दोनों संख्या निकाले हैं, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ लिखे हैं दोनों संख्या का गुणनफल, चूँकि हमें चेक करना है लसा और मसा, ठीक है। तो दोनों संख्या जो दिया गया था 24 और 34, इसको गुना करने के बाद यहाँ 816 आएगा, ठीक है। तो ये आपको गुना करने के बाद इतना आएगा। फिर यहाँ क्या किए, मसा और लसा का गुणनफल, जो लसा का आंसर आया और जो मसा का आंसर आया उसको यहाँ गुना करके लिखना है, ठीक है। तो गुना के रूप में लिख दिया, लसा कितना, सॉरी लसा मसा निकल के आया दो और लसा कितना निकल के आया चार सौ आठ। अब इसको गुना करने पर 816 आ गया, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि प्रथम दोनों की संख्या और लसा और मसा की आंसर, ठीक है, गुना करने के बाद जो है सेम संख्या आई है, ठीक है। तो इसलिए अतः यहाँ मसा गुने लसा बराबर है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या के। तो हमें यही प्रूफ करना था लसा और मसा, ठीक है, दोनों को प्रूफ करना था कि जो संख्या दिया गया वो बराबर है या नहीं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि दोनों संख्या का गुणनफल और लसा और मसा का आंसर का गुणनफल जो है दोनों समान है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं अतः लसा गुने मसा बराबर पहली संख्या गुने दूसरी संख्या। तो ये आपका सिद्ध हुआ, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये आपका सिद्ध हुआ। तो आशा है कि आप इसको अच्छी प्रकार से समझ गए। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आपको हम शुरू से ये प्रश्न दो का पहला शॉट हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से फिर दूसरा को लगाइए, ठीक है। उसके बाद ये तीसरा स्टेप में ख़त्म। तो इसी प्रकार से सभी क्वेश्चन को हल करेंगे। तो बारी बारी तरीके से क्वेश्चन को हम यहाँ बना लेते हैं, क्योंकि वीडियो थोड़ा बड़ा बन जाएगा, ठीक है। प्रश्न दो में है छत्तीस बयालीस। अब यहाँ पे हमने क्या किया, लसा निकालने पे लिखा, ठीक है। उसके बाद इसका लसा निकाले तो गुना करने के बाद यहाँ दो सौ बावन आ गया, ठीक। फिर पुनः एच सी एफ निकालने पे यहाँ सी एफ छत्तीस और बयालीस का एच सी एफ निकालने तो यहाँ छः आ गया। अब यहाँ हमने क्या किए कि दोनों संख्या का गुणनफल, ठीक है, दोनों संख्या का गुणनफल लिखा तो छत्तीस गुना बयालीस। अब यहाँ पे इसको गुना करने के बाद यहाँ गुना किए तो एक हज़ार पाँच सौ बारह आया। फिर इसी तरह से मसा और लसा का गुणनफल, ठीक है, बराबर छः गुना दो सौ बावन। यहाँ देखिए एच सी एफ निकल कर आया छः और एल सी एम दो सौ बावन।
तो यहाँ गुना करने के बाद पंद्रह बारह और पंद्रह बारह, देखिए अब दोनों की संख्या जो है सेम सेम है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखना है, हमें सत्यापित करना था, तो लिखे अतः मसा गुने लसा बराबर है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या के, तो हमें यही सिद्ध करना था। तो दोनों संख्या यहाँ समान है इसलिए यहाँ पे सिद्ध हो गया, ठीक है। तो इसी तरह से प्रश्न तीसरा को हल करेंगे, ठीक है। तो प्रश्न तीसरा में देखिए यहाँ पे हमने हल कर रखा है, ठीक है। तो हल करने पे लिखा है यहाँ पे एच सी एफ, सबसे पहले हमें एल सी एम निकालना था, तो हमने क्या किया, एल सी एम निकाल लिया, ठीक है। तो एल सी एम में लिखे पाँच गुने पाँच और गुना करने के बाद टोटल दो सौ आया। चूँकि यहाँ पे देख सकते हैं दो तीन चार से इसलिए नहीं लगाया क्योंकि इन सभी संख्या सिर्फ एक ही संख्या विभाज्य हो रही थी, तो हमने डायरेक्ट पाँच से यहाँ लगाया तो दोनों संख्या विभाज्य हो गई, पाँच से एक आठ से, ठीक है। अब यहाँ देखिए दोनों संख्या अलग है, इसलिए सबको गुना करने के बाद ये एल सी एम कितना आ गया, दो सौ आ गया। फिर यहाँ पुनः लिखें एच सी एफ निकालने पे, ठीक। तो आप यहाँ देखिए एच सी एफ यहाँ निकाल रखा है, ठीक है। तो एच सी एफ आप देख सकते हैं, एच सी एफ निकल के कितना आ गया टोटल मसा बराबर पाँच आ गया, ठीक। अब हमें यहाँ लिखना है दोनों संख्या का गुणनफल, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं दोनों संख्या का गुणनफल कितना निकल के आया, पच्चीस गुना चालीस को जब गुना किए तो टोटल एक हज़ार आया, ठीक है। फिर यहाँ पे मसा और लसा का गुणनफल किए तो मसा कितना निकल के आया था, पाँच गुना एल सी एम निकल कर आया दो सौ, जब इसको गुना किए तो टोटल एक हज़ार आया। अब हमें यहाँ पे देखिए समान संख्या हो गई, ठीक है। तो यहाँ से क्या करना है, लिखना है अतः मसा गुने लसा, ठीक है, पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर है दोनों का, ठीक है, इसलिए यहाँ पे सिद्ध हुआ। तो आशा है कि आप प्रश्न दो का प्रश्न सभी अच्छी प्रकार से समझ गए हैं। तो प्रश्न संख्या चार आपको हमें कमेंट बॉक्स में बनाकर दिखाना है, ठीक है। तो आशा है कि आप हमें प्रश्न चार का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। अगले प्रश्न का क्वेश्चन हम अगले वीडियो में बताएंगे।